खर जो आप तो आज करते हुँ आप सब्सक्राइब तो आज हम डिसकर्स करेंगे अगेश्च चेप्टर के हमने स्टार्ट किया होए आज इस तो किनेमेडिक्स जो किने बीब बात है हमने अभी तक ही गया आप उस में जितने भी टॉपिक्स हमने डिसकर्स कि उन से रिलेड कुछ एक्जांपल तर्साइमेंट्स है में कुछ प्राब्लम्स ऐसे हैं जो कि हमारे डेली लाइफ के साथ पूर लेड करते हैं उनको में वही टॉपिक्स जो व एक रिलेड हैं और उनमें में वह ही टर्मिलोगी यूस करोंगा जो कि मोशन के लिए में इस्तेमाल की थी मोशन के लिए मैं यूस किया था मीन मोशन के डिफरेंट रम जो कि मैंने एक्स्प्लाइं किया तो फॉर्स यहां पर हमारे पास एक्जांपल 2.1 एक एक नमेरिकल ह हैं यहां पर उनकी जो स्पीड है वो एक तरह से यहां पर रिकॉर्ड किया गया है यहां पर यहां पर यहां पर मुव कर रहा है और यहां से इस पॉइंट एस पॉइंट बी तक पहुंचने में वो कितना डिस्टन्स कवर करता है वो है थ्री हांड़ेड एंट तर्टी मिली मीटर अब यहां पर हम देख लें तो यह तरह से हमें इस टोटल ट्रैक की बारे में मीन जो टोटल डिस्टन्स है स्नेल जो खवर कर चुका है वो बिट्वीन पॉइंट एंड पॉइंट भी हैं तो मुझे यहां पर टोटल डिस्टन्स की बात की यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर पहुंचे से मीन उसका जो टोटल डिस्टन्स है वो हम स्नेल कवर करें चुका है दिसनेल कवर 330 mm distance in जस्ट 20 minutes and 2 minutes and 20 seconds अब ताइम भी मुझे में वो है क्या 2 minutes and 20 seconds नीन यहां पर अगर हम देखें मुझे दू वरीयेबल्स क्या 2 parameters मुझे दी गई हैं एक हमारे पास यह all distance mission this this was the distance 30 303 this is the distance यह हमारे पास distance की value mention हैं यहां पर अगर हम देख लिए तो 2 minutes and 20 seconds यह हमारे पास एक तरह से time mention this is the time time की value मुझे मैं मुझे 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 करना है what was the speed of the snail so अगर इस से मैं अपना given लिक को तो हमारे पास given में क्या है given कि distance book बराबर है three hundred and thirty millimeters अब जब भी मैं एक numerical solve करता हूँ physics man chemistry में तो सबसे पहले मैं उसको एक तरह से साइउनेट करता हूँ साइउनेट में लखने के बाद मैं अपना जो पार्मूला है या जो required हो में मालूम करूँगा लेकि यहां पर घर हम देख ले तो three hundred and thirty millimeter मुझे distance दिया गया है मीन यहां पर मिली का इस्तिमाल हुआ है और मिली हमारे पास क्या है that is the prefix यह तरह से हमारे पास prefix इस्तिमाल हुआ है this one is the prefix यह prefix है ठीक है अब इस prefix को मैं change करूंगा प्रिफेक्स की जगा उसका जो multiple है में टेन पावर है वह में लगाँगा है चुनके उसके बाद मुझे distance का जो यूनिट है उमरे पास मीटर ही है यहां पर मैं मिली की जगा मिली हमारे पास बराबर है यहां पर मैं लिखता हूं मिली एक prefix है जो कि हमारे पास बराबर है टेन वेस्तिव पावर ओफ माइनस त्री या अगर हम देख लेके हमारे पास 1 ताउजन्ट मिली मेटर होते हैं हम कर सकते हैं यहां पर मीली के जगह हमने लगा दिया है एक तरह ट्री यह मिली के जगह और मीटर अपनी जगा अब इसके बाद हैं इसके बाद हम यहां पर हम देख लिए के बराबर है यहां पर हम देख लिए कि यहां पर इस के लिए मैं पॉइंट लगा लेता हूं में हमारे पास में जो वली है वो है 0.33 meter that is the total distance between the point A and point B which is covered by the garden snail और simple snail अब यह तो एक तरह से distance की वली हमारे पास आ गई है अब इसके बाद time की वेरे जो के मैं कहते हैं हर एक तरह से हमारे पास total time को रप्रेंट इस इस टोटल नाम यह हमारे पास एक तरह से क्या है total time which is given by the snail to cover this distance between the point A and point B so this one is the two minutes and 20 seconds तो जब अगर हम देखें तो यहां पर time के लिए हम यूनित यूनित हमारे पास है time के लिए है लेकिन यहां पर minute का इस्तमाल हुए जो कि bigger unit है तो इसको भी में convert करूंगा एक तरह से minute में convert second में convert कर दूँआ तो हमें पता है कि one minute में हमारे पास one minute में बराबर है एक तरह से एक तरह से इसके बाद हमारे पास क्या है what was the speed of the scale अब यहां पर मुझे speed mention किया गया है लेकिन मैं calculate कर रहा हूं total means the average speed because of it कि यहां पर मुझे total distance की बात यहां पर total distance covered है यहां पर एक तरह से total distance covered हुआ है और मुझे total time भी दिया गया है so we can use the average distance formula dates why we can use the average speed formula that is the total distance divided by total time intervals या total time taken so मैं यह use करता हूं अब एक तो हम speed के लिए यह formula भी use करते है कि speed हमारे पास बराबर है delta s divided by delta यह तरह से simply हम speed के लिए स्क्राइब कर सकते है कि distance divided by time यह भी हम use करते है लेकिन यहां पर चुंकि average speed है so we will use the total distance divided by total time so जब मैं दिकूँ तो हमारे पास total distance की विल्ग क्या है वो है 0.33 meter तो जब मैं वेरी इसकी जगा वेरी पूट करूँ time की वेरी 140 पूट करूँ तो 0.33 meter divided by 140 seconds तो जब मैं इसको कल्कुलेट कर लो तो हमारे पास आंस राता है 0.0024 meter per second and that was the average speed that that snail used on this quake so this track पर move करने के लिए snail कितनी speed के साथ move कर रहा है 0.0024 meter per second तब भी तब ही वो तू मिनट और 20 सेकंड में 330 या 330 millimeters का distance कवर कर चुका है so that is the required जो कि हम इसक्रा से आंसर में भी लिख सकते हैं कि are we speed हमारे पास बराबर हैं 0.0024 meter per second this is something about the example 2.1 इस रिलेट और भी बहुत सारे example assignment हम भी solve करेंगे और जो कि daily life में हम यूज करते हैं so this this one is the something about the average speed है जो कि स्नेल के लिए हमने calculate कर दिया है